सभी को नमस्कार। प्राचीन भारत में सूर्योपासना की परंपरा तथा सूर्योपासना की परंपरा तथा भारत के प्राचीन सूर्य मंदिर वक्तव्यों की श्रृंखला में मैंने कल कतिपय प्रसिद्ध सूर्य मंदिरों की, प्राचीन सूर्य मंदिरों की चर्चा की थी। उनमें से तीन मंदिरों पर विशेष विहगावलोकन हम आज करेंगे और ये तीनों मंदिर भारत के पूर्व भाग में, मध्य भाग में और पश्चिम भाग में स्थित हैं। तीन दिग्भागों में ये स्थित हैं। सूर्य की तीन अवस्थाओं का विशेष रूप से वर्णन किया जाता है: उदय, मध्याह्न काल की अवस्था और अस्ताभिमुख सूर्य की अवस्था। इन तीनों के प्रतीक के रूप में भी इन तीन मंदिरों को देखा जा सकता है। और सूर्य के तीन कदमों का वर्णन आता है, विष्णु के तीन कदमों का वर्णन आता है ऋग्वेद में। और जो विष्णु के तीन डग हैं, तीन कदम हैं, वे ही सूर्य के तीन कदम कहे गए। तीन कदमों से आकाश को मापता है, इस प्रकार के वर्णन आते हैं। तो यह वामन से विराट हो जाता है, यह सूर्य के संबंध में भी कहा गया है। सूर्य और विष्णु की एकाकारिता मानी गई। भारत के तीन भागों में, पूर्व, मध्य और पश्चिम में अवस्थित मंदिर ये सूर्य के तीन कदमों, तीन डगों, जिनसे वे सारे आकाश को, ब्रह्मांड को नापते हैं, उनके भी प्रतीक हो सकते हैं। इनकी चर्चा में तीनों मंदिरों की संक्षेप में करूंगा। उनमें से पहला मंदिर तो कोणार्क का है, उड़ीसा राज्य में स्थित है, विश्व प्रसिद्ध मंदिर है। यह आप देख रहे हैं उसका मुख्य भाग है और काफी कुछ नष्ट हो चुका यह मंदिर, पूरा नहीं बन पाया। अनेक कथाएं इसके संबंध में हैं। कोणार्क नाटक है जगदीश चंद्र माथुर का, इस कथा को लेकर के, पर जितना हमारे सामने है वह विश्व की अद्भुत धरोहर है। और वास्तुशिल्प का, मूर्ति शिल्प का भी अनोखा विलक्षण है यह नमूना कहा जाता है। इसके सामने दो सिंह हैं। इस प्रकार के सिंह अनेक अन्य सूर्य मंदिरों में भी बने हुए हैं। विशेष रूप से मोढेरा के जो सूर्य मंदिर की चर्चा मैं करूंगा, क्योंकि उसका अवलोकन हाल ही में मैंने किया, उसके बारे में जानकारी और उसकी चित्रावली मेरे पास कुछ अधिक अधिक है। कोणार्क का सूर्य मंदिर बहुत पहले देखा था और उसके बारे में बहुत अधिक जानकारियां अन्यत्र मिलती हैं।
क्योंकि हम सूर्य उपासना और सूर्य मंदिरों की परंपरा पर बात कर रहे हैं तो कोणार्क का मंदिर तो उस दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए संक्षिप्त एक विहगाव विहगावलोकन उसका कर सकते हैं। और मंडप है, उसमें नृत्य नाट्य हुआ करते थे। शिखर बहुत सुंदर है। एक चक्र है, यह सूर्य के एक चक्र का बहुत ही सुंदर नमूना है। और अरे इसके जिस प्रकार से बनाए गए हैं, ये भी दर्शनीय है। उनमें जो बारीक नक्काशी की गई है, मिथुन मूर्तियाँ हैं, देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं दीवारों पर कोणार्क के मंदिर में। अन्य सूर्य के मंदिरों में भी इसी प्रकार हैं। यह भी रथ आप देख रहे हैं, चक्र। और अश्व है जो किसी सैनिक को रोंद रहा है। भव्य निरूपण किया गया है अश्व का। इस प्रकार के अश्व अन्य सूर्य मंदिरों में भी बने गए हैं, बनाए गए हैं। और अथर्ववेद में काल का, महाकाल का, अखंड काल का एक अश्व के रूप में रूपक के द्वारा वर्णन किया गया है। कालो अश्वो वहति सप्त रश्मि सहस्राक्षो यजिरो भूरि रेता तमारोहन्ति कवयो विपश्चितः तस्य चक्रा भुवनानि विश्वा। काल रूपी अश्व सात रश्मियाँ जिसकी हैं, वह भागता हुआ चला जा रहा है। सहस्राक्ष है, अजिर है, अजर है, भूरी रेतस है। उसका आरोहण कवि और विद्वान कर सकते हैं, पर सारे ब्रह्मांड को वह रोंदता हुआ चला जा रहा है, सारे ब्रह्मांड उसके पैरों तले तले कुचला जा रहा है, उसी के चक्र बन जाते हैं। सारे भुवन ऐसा कहा गया है। तो उस काल रूपी अश्व का भी यह प्रतीक हो सकता है और सूर्य ही काल के भी प्रतीक हैं, इसलिए इस प्रकार के अश्व का निरूपण सूर्य मंदिरों में स्वाभाविक है। पवाया ग्वालियर के पास गाँव है, वहाँ पर पद्मावती यह स्थान है, पवाया जिसको आजकल कहा जाता है। और भवभूति विदर्भ से, पद्मपुर से चल करके पद्मावती आए थे, ऐसा अपने तीनों नाटकों की प्रस्तावना में वे संकेत देते हैं, सूचित करते हैं। उनका जो नायक है मालती माधव का माधव, वह भी विदर्भ से चल करके और पद्मावती पहुँचता है। यह मैंने कल चर्चा भी की थी। पवाया में कई बार जाना हुआ, वहाँ भवभूति महोत्सव का एक दिन आयोजन किया जाता था, जो ग्वालियर में दो दिन का या तीन दिन का आयोजन होता था। और यहाँ पर कालप्रिय नाथ का अर्थात सूर्य का मंदिर था, ऐसा विद्वानों का मानना है। अन्य इसी के पास सूर्य मंदिर कालपी में जालौन के पास था, उसके भी भग्नावशेष मिलते हैं। पर भभूति जिस स्थान पर आए थे वह यही स्थान है, क्योंकि पूरे मालती माधव के जो भौगोलिक भौगोलिक स्थल हैं वे सब यहाँ पर हैं। जो वर्णन पूरा भवभूति ने मालती माधव में किया है वे सब यहाँ देखे जा सकते हैं। यह जो आप देख रहे हैं यह पारा नदी, इसको पार्वती नदी कहा जाता है। यह पश्चिम की ओर से बहती हुई आती है। दूसरी नदी ऊपर यह है, यह लवणा नदी है, लून नदी इसको आजकल कहा जाता है। यह भी उत्तर की ओर से बहती हुई आती है और पूर्वाभिमुख बहती है, लेकिन मुड़कर के फिर यहाँ मिल जाती है। और एक और नदी यह दक्षिण से बहती हुई आती है, दक्षिण पश्चिम से, यह सिंधु नदी है। कालिदास ने भी इसका वर्णन किया है। यह पंजाब में जो सिंधु नदी है उससे भिन्न है। यह मध्य प्रदेश में और उज्जैन की यात्रा में उज्जैनी की ओर बढ़ते हुए मेघ सिंधु नदी के ऊपर से गुजरता है, यह मेघदूत में वर्णन किया है। यह वही सिंधु नदी है और यह यहाँ आकर के पारा सिंधु के संगम का वर्णन भवभूति ने मालती माधव में किया है। यह यहाँ पर इन दोनों नदियों का संगम होता है और इसी संगम के किनारे यह बड़ा चबूतरा बचा हुआ है जिस पर कि सूर्य मंदिर बना हुआ था। विशाल सूर्य मंदिर था, चबूतरा ही इतना बड़ा है और उसके सम्मुख नाटक हुआ करते थे और यात्रा महोत्सव आयोजित किया जाता था जिसमें कि भभूति के नाटक खेले गए, ऐसा हम कह सकते हैं। इसी के पास किला भी है, उसके अवशेष मिलते हैं। नीचे से दक्षिण की ओर से एक और नदी बहती हुई आती है और यहाँ मिलती है, यह मधुमती नदी है। इसका भी उल्लेख मालती माधव में भवभूति ने किया है। इस प्रकार से मधुमती, सिंधु, पारा और लवणा, ये चार नदियां इस स्थान पर आकर के मिलती हैं। ये अद्भुत स्थान पूरा है और नदियां तो अभी भी हैं, भग्नावशेष अभी भी हैं। बड़ा चबूतरा यहाँ पर बचा हुआ है। पास ही में यह डबरा जिला है इसके उत्तर की ओर, और ग्वालियर से भी यहाँ जाया जा सकता है। यहाँ पर सूर्य मंदिर, प्राचीन सूर्य मंदिर था, यह हम देखते हैं। मैंने कल जिस पुस्तक की चर्चा की थी, कवि भवभूति और उनका नाट्यलोक, इसमें विस्तार से इसकी चर्चा और इसके साक्ष्यों के बारे में प्रमाण देखे जा सकते हैं। वासुदेव विष्णु मिराशी मानते हैं कि जो कालपी का कालप्रियनाथ का मंदिर वहां था, जो कालपी है वहीं पर कालप्रियनाथ का मंदिर था और वह भवभूति का कालप्रियनाथ है।
अलग अलग मत हैं और इन पर अभी भी और अनुसंधान किया जा सकता है। यह सामने का दृश्य, हम तीसरे मंदिर की ओर चलते हैं। यह मोढेरा का सूर्य मंदिर है। यह पाटन के पास, पाटन से भी जाया जा सकता है, गुजरात के महेसाणा जिले में पुष्पावती नदी के किनारे यह मंदिर बना हुआ है। सरस्वती नदी, एक दूसरी नदी भी इसके पास ही बहती है और यह राजा भीमदेव के समय बनवाया गया ग्यारहवीं शताब्दी में। मैंने रानी की वाव की चर्चा की है पिछले हफ्ते अपने वक्तव्य में। वह भी अद्भुत पुरातात्विक धरोहर है, धरोहर है और अत्यंत ही रमणीय सुंदर स्थान है। वह भी राजा भीमदेव के समय उनके शासनकाल में यहाँ पर बनवाया गया। सोलंकी स्थापत्य का यह बहुत सुंदर नमूना है, उत्कृष्ट नमूना है। ऊंचा प्लेटफार्म है, जगती जिसको कहते हैं, एक ही अक्ष पर पूरा मंदिर इसमें बना हुआ है। प्रदक्षिणा पथ है, गर्भगृह के सामने जो सभा मंडप है उसके परितः उसके सब ओर पर प्रदक्षिणा पथ है और गर्भगृह के आगे यह सभा मंडप है। जितने सूर्य मंदिर हैं सभी में इस प्रकार के मंडप हैं, सभा मंडप है, जिनको नृत्य मंडप भी कहा जाता है। इसलिए नृत्य नाट्य की गतिविधियां विशेष रूप से इन सूर्य मंदिरों में हुआ करती थी और यात्रा महोत्सव में तो कई दिनों तक के नाट्य महोत्सव हुआ ही करते थे। अनेक नाटककार अपने नाटक यहाँ प्रस्तुत कराते थे, अनेक नाट्य दल आते थे। इस प्रकार के वर्णन प्राकृत साहित्य में और संस्कृत के कथा साहित्य में भी अनेकत्र मिलते हैं। विष्णु धर्मोत्तर पुराण में यात्रा किस प्रकार से आयोजित की जानी चाहिए, कैसे उसमें नाट्य महोत्सव होंगे, इसका विस्तार से वर्णन भी किया गया है। ये मंदिरों का रंगमंच है और सामने एक कुंड है। ये तीन भाग, कुंड, सभा मंडप और गर्भगृह, यह इस मंदिर के हो जाते हैं। शिखर बहुत सुंदर है और छत पर बहुत बढ़िया उत्तम नक्काशी है, बारीक स्तंभों पर भी सुंदर नक्काशी है। कुंड का एक भाग है, उसके किनारे सुंदर गुंबज ये बने हुए हैं। पानी से भरा हुआ कुंड हमेशा यह रहता है। पानी के संग्रह की किस प्रकार से जल संग्रहण की व्यवस्था की गई थी यह देखी जा सकती है। कुंड की दीवारों पर छोटे छोटे अनेक मंदिर हैं और भव्य कलाकृतियां हैं और अनेक पक्षी यहाँ बसेरा करते हैं। इसमें जो छोटी छोटी खोहे हैं उसमें और उड़ते हुए देखे जा सकते हैं। सैकड़ों पक्षी एक साथ उड़ते हैं। दुर्लभ पक्षियों का भी बसेरा यहाँ है। वातावरण इस प्रकार का सारे सूर्य मंदिरों का रहा है कि वह निसर्ग के निकट है। सूर्य भी इसी का प्रतीक है। सूर्य की उपासना का भी यही मर्म है कि हम जो हमारा पर्यावरण है, धरती है, सूर्य है, चंद्रमा है, इनके समीप पहुँचते हैं, जीवन के चाकचिक्य को, कृत्रिमता को त्याग करके, और यह सारे निर्माण उसी उद्देश्य से किए जाते रहे हैं। जल संग्रह की व्यवस्था भी उसी प्रकार से यहाँ की जाती रही है। यह कुंड यहाँ पर आप देख रहे हैं और सीढ़ियाँ हैं नीचे तक जाने के लिए, नीचे जाकर के स्नान आदि की व्यवस्था सब रही होगी। सारे ही कुंड जितने हैं सूर्य मंदिरों के पास या सूर्य मंदिरों के प्रांगण में बने हुए, उन सभी के बारे में यह मान्यता रही है कि उनमें स्नान से रोग दूर होते हैं, कुष्ठादि रोग भी दूर होते हैं। जल संग्रह इस प्रकार के नैसर्गिक प्रवाह का, प्रवाह को लेकर के किया जाता है कि उसमें औषधीय गुण हैं। यही व्यवस्था हम यहाँ भी देखते हैं और एक हज़ार साल से यह कुंड बना हुआ है, भव्य कुंड है और उसके किनारे किनारे इस प्रकार के ये गुंबज हैं। ये देवियों की आकृतियाँ हैं और बारह कोनों में बारह आदित्य भी इस मंदिर में निर्मित हैं। दशावतारों के के भी निरूपण हैं। बहुत सुंदर सुंदर पैनल हैं, संगीत यात्रा के हैं, द्वंद्व युद्ध के हैं और युद्ध के दृश्य हैं, हाथियों के, घोड़ों के चित्रण हैं। कलात्मकता की दृष्टि से यह एक उत्कृष्ट उदाहरण है वास्तुशिल्प का और मूर्तिकला का भी पूरा जो सूर्य मंदिर है। और स्तंभों पर बहुत बारीक अंकन है। यह युद्ध के दृश्य हैं, द्वंद्व युद्ध के दृश्य हैं, स्त्रियों के दृश्य हैं, श्रृंगार के दृश्य हैं, शाल भंजिकाएँ भी हैं अनेकत्र। और सूर्य की रश्मियाँ किस प्रकार से आती हैं, बिछती हैं मंदिर में, ये हम यहाँ देखते हैं। प्रकाश पूरे मंदिर में, क्योंकि ये पश्चिम भाग में मंदिर है तो अस्ताभिमुख सूर्य की रश्मियाँ विशेष रूप से इसमें आती हैं।
ये हनुमान की मूर्ति है एक स्तंभ में, कोई वानर उनकी गोद में चढ़ता हुआ दिखाया गया है, गदा उनके हाथ में है। यह काली नाग को मथते हुए कृष्ण की मूर्ति प्रतीत होती है दाहिनी तरफ। और कृष्णावतार के, कृष्ण लीलाओं के अनेक दृश्य हैं, माखन चोरी के बहुत सुंदर दृश्य हैं। किस तरह से बालक, एक बालक दूसरे के कंधे पर चढ़ करके और माखन चुरा रहा है, उसके दृश्य हैं। बलुआ पत्थर पर चूंकि मूर्तियां बनाई गई हैं, पूरा मंदिर समुद्री तट पर मिलने वाले पत्थर से बनाया गया है, इसलिए मौसम की मार इस पर पड़ी है, जलवायु का असर हुआ है, अन्यथा हमलावर यहाँ तक नहीं पहुंच पाए, क्षत विक्षत उनके द्वारा यह नहीं किया गया है। मूर्तियों के जो भाग त्रुटित हैं वो जलवायु के परिवर्तन के कारण। हाथियां, हाथियों के अनेक दृश्य हैं जो रौंदते हुए युद्ध में हाथी चले जा रहे हैं, युद्धोन्मत्त हाथियों के चित्र हैं मूर्तियों में। यह कोई महावीर हाथी को ऊपर उठा करके और उछाल करके फेंक रहा है। यह महाभारत का दृश्य प्रतीत होता है। भीमसेन के बारे में इस प्रकार के वर्णन बहुत आते हैं कि वे हाथी को भुजाओं से ऊपर उठा करके और उछाल देते थे ऊपर, और कहीं यह भी वर्णन आता है कि उन्होंने इतना ऊपर उछाल दिया कि हाथी वह आकाश में घूम रहा है, अंतरिक्ष में, ऑर्बिट में वो चक्कर लगा रहा है। यह जो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत है उसके आधार पर हमारे पुरखों को यह ज्ञान था कि इतने ऊपर यदि कोई चीज पहुंच गई है तो वह वहीं चक्कर काटती रहेगी।
उसके महाभारत के इस प्रकार के अनेक दृश्य यहाँ पर मूर्तियों में अंकित किए गए हैं। यह भी हाथी, युद्धोन्मत्त हाथी का वर्णन है और महावत जो उस पर सवार है वह अंकुश से उसको प्रहार कर रहा है, हाथी आगे बढ़ रहा है चिंघाड़ता हुआ। यह आप देख रहे हैं। महिलाओं की दृश्य बहुत अनेक हैं और द्वंद्व युद्ध के दृश्य हैं, संगीत यात्रा के बहुत सारे दृश्य हैं। बांसुरी हाथ में लिए हुए दो वादक हैं यहाँ, दो वादक यहाँ मृदंग हाथ में लिए हुए हैं। कोई अन्य वादक यह कांसे का वाद्य, कांस्य वाद्य हाथ में लिए हुए, यह मगन होकर के गाते हुए लोगों की, बजाते हुए लोगों की संगीत यात्रा का दृश्य है। यह भी उसी प्रकार का दृश्य है। बांसुरी हाथ में लिए हुए है, मृदंग हाथ में लिए हुए है, या प्रणव जैसा कोई वाद्य जो बगल में रख करके बजाया जाता है, छोटा वाद्य है, अवनद्ध वाद्य है, उसको बजाते हुए ये लोग चले जा रहे हैं। यह जीवन के उत्सव के इस प्रकार के दृश्य यहाँ पर हैं। और यह अद्भुत दृश्य, जैसा मैंने कहा कि महाभारत से प्रभावित दृश्य अनेक हैं। यह भी कदाचित भीमसेन और कीचक के युद्ध का चित्रण प्रतीत होता है और अपने प्रतिद्वंदी को पांव से पकड़ करके उन्होंने नीचे कर दिया है, सिर के बल उन्होंने कर दिया है, गदाएं हाथ में दोनों ही वीर लिए हुए हैं। भीमसेन के संबंध में कीचक युद्ध में यह वर्णन मिलता है कि उन्होंने उसको पूरी तरह से कुचल दिया था, पोथ दिया था, उन्होंने उसको रोंद डाला था। उसी प्रकार से यह उसको सिर के बल उन्होंने कर दिया है। उस प्रकार का चित्रण है। द्वंद्व युद्ध के बहुत सारे इस प्रकार के दृश्य यहाँ मिलते हैं। यह भी उसी प्रकार का एक दृश्य है। हाथी, जगती के ऊपर हाथी बनाए गए हैं जो प्लेटफॉर्म है, और सिंहों के भी चित्र उसी प्रकार से हैं। मनुष्य और सिंह के द्वंद्व के चित्र हैं मूर्तियों में।
पिंडीबंध के बहुत सारे दृश्य हैं। एक के कंधे पर दूसरा सवार होकर के ऊपर चढ़ रहे हैं, इस प्रकार के दृश्य हैं। और समुद्र मंथन का सुंदर अंकन किया गया है। वासुकी नाग को मंथन रज्जु बना करके और मंदर पर्वत को मंथन दंड बना करके, इस तरफ असुर हैं जो पूंछ पकड़े हुए हैं, उस तरफ थोड़ा सा काला भाग है, इस तरफ सुर हैं जो पूंछ पकड़े हुए हैं, इस तरफ काला भाग है जिसमें दैत्य हैं। और यह समुद्र मंथन का दुर्लभ चित्रांकन यहाँ पर किया गया है। यह मजदूर का चित्र है और भार उठा करके वह चल रहा है। कहार हो सकता है, बहंगी जैसा अपने कंधों पर रख करके यह चल रहा है। यह सामान्य लोगों के भी चित्र इसमें मिलते हैं। अद्भुत सुंदर मातृत्व के वात्सल्य के चित्र यहाँ पर मिलते हैं। और सेविका बालक को उसकी माता के अंक में दे रही है। सेविका को बहुत छोटा बनाया गया है, वो स्वामिनी है, उसका बड़े आकार में चित्रण है, पर ये बीच में बालक है और ये उसको उठा करके इसकी गोद में दे रही है। बालक और माता, इनके, इनकी मूर्तियां बहुत सुंदर हैं। इसमें यह भी आप देख रहे हैं कि वह माता अपने अंक में छाती से लगाए हुए शिशु को यहाँ पर चित्रित है। जो खजुराहो की मूर्तियों में भी हमको इस प्रकार की मूर्तियां देखने में आती हैं कि कांटा निकालती हुई स्त्री, या शाकुंतल में जो शकुंतला का वर्णन कालिदास ने किया है, दर्भांकुरेण चरण क्षतैत्य कांडे तन्वी स्थिता कतिचिदेव पदानि गत्वा, उससे प्रभावित इस प्रकार के शिल्पांकन यह है कि नायिका पैरों में कांटा लग गया इस ऐसा बहाना करके और कांटा निकालने के बहाने जो चल चुकी थी वह पीछे पलटकर नायक को देखती है। उर्वशी भी विक्रमोर्वशीयम में ऐसा करती है। मूर्तियों में इस प्रकार के चित्रण मंदिरों में मिलते हैं। शव यात्रा का दृश्य है, मार्मिक दृश्य है। ऊपर रोगी लेटा हुआ है, रोगी या रोगी ही प्रतीत होता है, शव नहीं है क्योंकि उसका सिर ऊपर है और उसको उठा करके ये ले जा रहे हैं। इस प्रकार का यह दृश्य यहाँ पर है। सिंह के द्वारा मनुष्यों से युद्ध के दृश्य यहाँ पर हैं।
सूर्य के बारह कोणों पर बारह रूप यहाँ पर अंकित हैं और उनके दो अनुचर जिनका कि सूर्य की प्रतिमा लक्षण में सूर्य के प्रतिमा लक्षण में वर्णन किया जाता है, दोनों पार्श्वों में उनके दो अनुचर हैं, सात रश्मियाँ, सात अश्व जुते हुए उनके रथ में भव्य मूर्ति सूर्य की यहाँ पर अलग अलग कोनों में अलग अलग विग्रहों में बनाई गई है। यह भी उसी प्रकार से सूर्य का एक रूप है। नीचे आप सात अश्व देख रहे हैं और ये दोनों उनके अनुचर हैं। बहुत ओजस्वी, तेजस्वी रूप में सूर्य यहाँ देदीप्यमान रूप में दिखाई पड़ते हैं और यह फिर सूर्य उनका एक अन्य रूप है। इस प्रकार से अलग अलग कोणों पर सूर्य के बारह विग्रह यहाँ पर अंकित हैं। जगती के ऊपर हाथियों का पूरा पैनल चारों तरफ़ है और युद्ध की ओर प्रस्थान करते वीरों का दल उसके अंकन है। यह भी संगीत की एक यात्रा का दृश्य है। बांसुरी हाथ में लिए हुए है, कोई वादक या मृदंग हाथ में लिए हुए है और कोई तुरही जैसा वाद्य उसको फूंक करके बजा रहा है। बहुत सारे दृश्य इस प्रकार के जीवन से जुड़े हुए यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं। संक्षेप में इस मंदिर का विभगाव विहगावलोकन हमने किया और यहीं पर समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।